Hello guys, welcome to Special Education Screen. दोस्तों, आज के टाइम में Physiotherapist की डिमांड बहुत ही ज़्यादा है और अगर आप ये कोर्स करना चाहते हैं तो ऐसे में आपको Physiotherapist की Income के बारे में जानना ज़रूरी हो जाता है। इस Video में हम आपको Physiotherapist की Average Income के बारे में बताएंगे, साथ ही साथ हम इसको एक्सपीरियंस और एजुकेशन के बेस पर कंपेयर करेंगे, यानी कि इस फील्ड में आने के बाद आपकी Income 5 से 10 साल में कितनी इंक्रीज़ होगी और अलग-अलग पोस्ट पर और अलग-अलग स्टेट में क्या Average Income है, इसके बारे में भी बात होगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Average Income की। तो इंडिया में Physiotherapist की Average Income है 57,400 रुपीज़ पर मंथ, यानी कि 57,400 रुपये प्रति महीने। ये जो Average Income है वो आपको हाउसिंग, ट्रांसपोर्ट और अदर बेनिफिट्स आपको जो मिलते हैं ये उन सबको मिलाकर बताई गई है। और अगर हम यहाँ पे Salary रेंज की बात करें, यानी minimum salary to maximum salary, तो यहाँ पे मिनिमम Salary है 27,500 रुपीज़ और मैक्सिमम Salary है 90,100 रुपीज़ पर मंथ। तो 27,500 जो है वो मिनिमम Salary है और 90,100 रुपये ये आपकी मैक्सिमम Salary यहाँ पर बनती है। अगर हम बात करें मीडियन Salary की, तो Salary का मीडियन निकलता है 59,700 रुपीज़ पर मंथ। इसका मतलब यहाँ पर ये हुआ कि 50% जो Physiotherapist हैं उनकी Income 59,700 से कम है और बाकी बच्चे जो 50% Physiotherapist हैं उनकी Income 59,700 से ज़्यादा है। तो दोस्तों, ये तो बात हो गई Average Income की। अब हम कंपेयर करते हैं इसको एक्सपीरियंस से, यानी कि अब आपको यहाँ पर समझ आएगा कि, अ, फा-, 5 से 10 साल के बाद और 10 से 15 साल के बाद या फिर 15 से 20 साल के बाद आपकी Average Income कितनी होगी या फिर Income कितनी इंक्रीज होती है। तो आप इस ग्राफ के जरिए समझ सकते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो लोग Physiotherapist हैं और जिनको एक्सपीरियंस अभी नहीं है, बिल्कुल नए नए हैं, यानी 2 साल से कम एक्सपीरियंस वाले लोग, उनकी Salary आती है यहाँ पर 32,200 रुपीज़, यानी 32,200 रुपये। और 2 से 5 साल के एक्सपीरियंस वाले लोग यानी 2 टू 5 ईयर्स, वो है यहाँ पे 45,700 रुपीज़, यानी 45,700 रुपये। तो यहाँ पे इंक्रीमेंट कितना हो जाता है, यहाँ पर 42% का इंक्रीमेंट आपको हो जाता है 2 से 5 साल के अंदर आपकी Salary में। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि तीसरा है 5 से 10 साल के अंदर आपकी Salary 31% से बढ़कर यहाँ पर हो जाती है आपकी 60,100 रुपये, यानी 60,100 रुपीज़ आपकी हो जाती है। और यहीं हम अगर चलें आगे 10 से 15 साल की तरफ, यानी कि अगर आपको 10 से 15 साल का एक्सपीरियंस हो जाता है तब आपकी Salary जो है इंक्रीज़ होके यानी 23% यहाँ पे इंक्रीज़ हो जाएगी और ये हो जाएगी लगभग 73,800 रुपीज़, यानी 73,800 रुपये आपकी Salary यहाँ पर हो जाती है 10 से 15 साल के एक्सपीरियंस के बाद।
और यहाँ पर थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं यहाँ पर 15 से 20 साल के एक्सपीरियंस के बाद आपकी Salary यहाँ पर इंक्रीमेंट होता है यहाँ पे 6% का, यानी 6% का इंक्रीमेंट होता है और आपकी Salary बन जाती है seventy eight hundred five thousand rupees. और ये पर मंथ की बात हो रही है। और यहाँ पे 20 प्लस ईयर्स यानी 20 साल के बाद की एक्सपीरियंस हम देखें तो 20 साल के बाद आपको यहाँ पे 10% का इंक्रीमेंट और हो जाता है, जो कि लोग 15 से 20 साल हैं उनके एक्सपीरियंस से 10% और इंक्रीमेंट हो जाता है और आपकी Salary हो जाती है 86,000 पूरे पूरे। और यहाँ पे छियासी हज़ार रुपये आपको 20 साल के बाद लगभग आपकी Income हो जाती है। यानी शुरू कहाँ से होता है? होता है शुरू 32,200 से बढ़ जाती है आपकी 20 साल के बाद एक्सपीरियंस आपको हो जाता है तो आपकी इंक्रीज हो जाती है 86,000 तक आपकी ये Salary चली जाती है। तो चलिए इस ग्राफ को थोड़ा और इजी हम बना देते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत ही इजी वे में आपको यहाँ पे एक और ग्राफ मिल जाता है एक्सपीरियंस के कंपैरिजन में, तो आप इसको यहाँ से भी इस तरीके से समझ सकते हैं। तो दोस्तों ऑन एवरेज अगर देखा जाए तो अगर आप कहीं रेगुलर मोड में वर्क करते हैं तो आपकी Salary 10 इयर्स बाद यानी कि 10 साल के एक्सपीरियंस के बाद आपकी Salary स्टार्टिंग Salary से डबल हो जाती है। तो दोस्तों एक्सपीरियंस के बाद इसको हम कंपेयर करते हैं एजुकेशन सिस्टम से। तो एजुकेशन यानी कि यहाँ पर जो पूरा Physiotherapy का कोर्स है वो यहाँ पर 3 स्टेजेस में चलता है, जिसमें आपकी बैचलर डिग्री आती है, मास्टर्स डिग्री आती है और पीएचडी आती है। बैचलर्स डिग्री यानी कि Bachelor of Physiotherapy, और इसको करने के बाद आप Masters of Physiotherapy कर सकते हैं यानी MPT, और इसके बाद आती है आपकी डॉक्टरेट इन Physiotherapy जो कि जनरल चीज़ें हैं। अब इसके बेस पर भी यहाँ पर आपकी Salary इंक्रीमेंट होता है, यानी कि अगर आपके पास बैचलर्स डिग्री है तो आपकी Salary बन जाती है लगभग 45,100 रुपीज़ यानी 45,100 रुपये। और यही अगर आप मास्टर्स कर लेते हैं बैचलर डिग्री के बाद तो आपकी Salary यहाँ पर 28% जो है इंक्रीज़ हो जाती है और यहाँ पर एवरेज Salary आ जाती है आपकी 57,600 रुपीज़ पर मंथ। और यहीं पे अगर आप पीएचडी कर लेते हैं मास्टर डिग्री के बाद तो आपकी जो Salary है वो 48% इंक्रीज हो जाती है, जो कि बहुत बड़ी बात है। और ये Salary आपकी बन जाती है यहाँ पर 85,100 रुपीज़ पर मंथ। तो दोस्तों अगर इसको हम जेंडर के बेस पर कंपेयर करें, यानी कि आपकी Income को हम जेंडर के बेस पर अगर कंपेयर करें Physiotherapy में, तो जो मेल एम्प्लॉयज़ हैं उनकी Income 8 टू 9% कहीं ज़्यादा होती है फीमेल एम्प्लॉयज़ से। तो मेल एम्प्लॉयज़ की जो Average income है वो है 60,800 रुपीज़ यानी 60,800 रुपये, और जो फीमेल एम्प्लॉयज़ हैं उनकी Average income बनती है यहाँ पर 55,800 रुपये यानी 55,800 रुपीज़ पर मंथ। तो ये तो बातें हो गई कंपैरिजन की। अब हम बात करते हैं जो अलग-अलग पोस्ट आपको Physiotherapy course करने के बाद मिलती हैं, चाहे आप बैचलर्स डिग्री करें या मास्टर्स डिग्री करें या पीएचडी करें, तो जो अलग अलग पोस्ट आपको मिलती हैं उसके हिसाब से आपकी एनुअल Salary कितनी होगी, एवरेज आपको हम बताने वाले हैं यहाँ पर। तो पहली पोस्ट जो है वो है Physiotherapist की और इसकी एवरेज एनुअल Salary है two to seven lakh rupees per year, यानी दो से सात लाख रुपए सालाना आपकी जो Salary यहाँ पर बन जाती है। और नेक्स्ट पोस्ट की बात करें जो कि है रिसर्चर्स की, वो है उनकी Average Income तीन से सात लाख रुपए, three to seven lakh rupees per year. और तीसरी पोस्ट आ जाती है यहाँ पर लेक्चरर्स की, जो कि कॉलेज वगैरह में बच्चों को पढ़ाते हैं, अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट जो कोर्सेज आपके चलते हैं यानी पीजी और यूजी, BPT और MPT, उनके लिए जो लेक्चरर्स होते हैं उनकी एवरेज Salary बन जाती है यहाँ पर two to six lakh rupees per year. और जो चौथे कैटेगरी में आते हैं वो हैं होम केयर Physiotherapist, और जो कि घर में जो सेटअप बनाते हैं पूरा, उनकी Average Income यहाँ पर बन जाती है आपकी two to four lakh rupees per year, यानी दो से चार लाख रुपए सालाना। और अब बात करते हैं पांचवा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहता है इनका Physiotherapy में, वो है स्पोर्ट्स फिजियो रिहेबिलिटेटर, यानी कि जो स्पोर्ट्स में जो मोच आ जाती है लोगों को और जो उनका पूरा ध्यान रखते हैं स्पोर्ट्स में लोगों का, वो Physiotherapist जो होते हैं उनकी Average Income बनती है लगभग four to seven lakh rupees per year, जो कि सबसे ज़्यादा होती है लोगों की। और जो मेडिकल कोडिंग एनालिस्ट होते हैं उनकी Average Income बनती है three to eight lakh rupees per year. तो ये तो बात रही कि अलग अलग पोस्ट पर क्या Average Income रहती है सालाना, वो मैंने आपको यहाँ पर बता दी है। तो अब हम बात करते हैं Physiotherapist की आवरली Income के बारे में, यानी कि Physiotherapist प्रति घंटे कितना अर्न कर लेते हैं, इसकी जानकारी आपको देता हूं मैं। वो है three hundred thirty rupees per hour, यानी तीन सौ तीस रुपये प्रति घंटे के हिसाब से ये आपकी Average Income यहाँ पर बनती है। और इसका फार्मूला हमने यहाँ पर ये लगाया है कि fifty two into five into eight को अगर हम एनुअल Salary से डिवाइड कर दें तो यहाँ पर आपकी पर आवर जो Salary है वो निकल के आ जाती है। 52 का मतलब है यहाँ पर बावन सप्ताह यानी 52 वीक्स, और 5 का मतलब है यहाँ पर 5 डेज, और 8 का मतलब है 8 वर्किंग आवर्स। तो इसको अगर हम डिवाइड कर देते हैं एनुअल Salary से तो आपकी Average Income जो पर आवर है वो निकल के आ जाती है। तो सबसे आखिरी में हम आपको बताने वाले हैं कि इंडिया के वेरियस स्टेट्स यानी कि भारत के अलग-अलग राज्यों में Physiotherapist की Average Income क्या है, ये भी आपको जान लेना बहुत ही ज़रूरी है। तो हम शुरू करते हैं अंडमान और निकोबार आइलैंड से। तो अंडमान और निकोबार में एवरेज Salary बन जाती है Physiotherapist की 48,200 रुपीज़ यानी कि अड़तालीस हज़ार दो सौ रुपये। आंध्र प्रदेश में तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये यानी कि sixty three thousand two hundred rupees per month. Arunachal Pradesh में fifty four thousand rupees per month. Assam में sixty two thousand eight hundred rupees per month यानी बासठ हज़ार आठ सौ रुपये। बिहार में seventy one thousand three hundred rupees per month यानी कि इकहत्तर हज़ार तीन सौ रुपये प्रति महीने यहाँ पर आपकी Salary बन जाती है एवरेज।
और ये अभी तक की सबसे ज़्यादा Salary मिल चुकी है। और चंडीगढ़ की तरफ चले तो चौवन हज़ार एक सौ रुपये और छत्तीसगढ़ में अट्ठावन हज़ार पाँच सौ यानी कि fifty eight thousand five hundred rupees per month salary आप बन जाती है। और दादर एंड नगर हवेली में तो यहाँ forty nine thousand four hundred rupees per month यानी उनचास हज़ार चार सौ रुपये ये आपकी एवरेज Salary पर मंथ बन जाती है। दमन और दीव की बात करें तो यहाँ पर उनचास हज़ार चार सौ रुपये आपकी एवरेज Salary बन जाती है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, जिसमें हम बात करें कैपिटल की, यानी कि दिल्ली में, तो दिल्ली में यहाँ पर एवरेज Salary है fifty nine thousand six hundred rupees यानी कि उनसठ हज़ार छः सौ रुपये प्रति महीने। चलते हैं हम गोवा की तरफ, जहाँ पर है पचपन हज़ार रुपये Salary और गुजरात में है सड़सठ हज़ार सात सौ यानी sixty seven thousand seven hundred rupees per month. Haryana में है सत्तावन हज़ार एक सौ रुपये और हिमाचल प्रदेश में है पचपन हज़ार सात सौ रुपये प्रति महीने। जम्मू और कश्मीर में देखें तो fifty seven thousand eight hundred rupees यानी सत्तावन हज़ार आठ सौ रुपये प्रति महीने। झारखंड में तिरसठ हज़ार छः सौ रुपये प्रति महीने। कर्नाटक में sixty seven thousand rupees per month यानी सड़सठ हज़ार रुपये। केरल में सिक्सटी फाइव थाउजेंड यानी कि पैंसठ हज़ार रुपये आपकी एवरेज Salary पर महीने यानी पर, पर मंथ आपकी बन जाती है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, जिसमें है लक्षद्वीप में है छियालीस हज़ार पाँच सौ रुपये, मध्य प्रदेश में है पैंसठ हज़ार चार सौ, महाराष्ट्र में बन जाती है यानी मुंबई ऐसे शहरों में sixty seven thousand six hundred rupees यानी कि सड़सठ हज़ार छः सौ रुपये प्रति महीने। और मणिपुर में देखें तो यहाँ पर छप्पन हज़ार एक सौ रुपये यानी fifty six thousand एक one hundred rupees per month. Meghalaya की तरफ चलें तो यहाँ पर fifty six thousand four hundred rupees per month यानी कि छप्पन हज़ार एक सौ रुपये। मिजोरम में चौवन हज़ार एक सौ रुपये, नागालैंड में सत्तावन हज़ार पाँच सौ रुपये, उड़ीसा में sixty one thousand six hundred rupees यानी कि इकसठ हज़ार छः सौ रुपये प्रति मंथ पर मंथ। और पौंडीचेरी में देखें यहाँ पर तो बावन हज़ार रुपये प्रति महीने यानी कि fifty two thousand rupees per month. और हम बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, जहाँ पर पंजाब की तरफ चलते हैं तो यहाँ पर sixty one thousand three hundred rupees per month, Rajasthan में sixty seven thousand seven hundred rupees per month और सिक्किम में बावन हज़ार रुपये, तमिलनाडु में उनसठ हज़ार दो सौ रुपये यानी उनहत्तर हज़ार दो सौ रुपये यानी कि sixty nine thousand two hundred rupees per month. Tamil Nadu में भी काफ़ी ज़्यादा Income है एवरेज। और त्रिपुरा में देखें तो fifty four thousand four hundred rupees per month. और उत्तर प्रदेश में यहाँ पर चलें तो यानी यूपी में तो sixty nine thousand four hundred rupees जो कि तमिलनाडु से टू हंड्रेड रुपीज़ ज़्यादा है Average Income यहाँ पर पर मंथ।
और उत्तरांचल की तरफ यानी उत्तराखंड में हम देखें तो उत्तराखंड में 56,500 रुपीज़ पर मंथ यानी छप्पन हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति महीने। और वेस्ट बंगाल की तरफ चलें तो यहाँ पर अड़सठ हज़ार सात सौ रुपये यानी sixty eight thousand seven hundred rupees आपकी पर मंथ Salary बन जाती है। तो दोस्तों, हमने इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल में Physiotherapist की Average Income के बारे में बताया। और अभी भी आपको अगर कोई क्वेश्चन है आपके मन में तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बता सकते हैं। और अगर आपको इस कोर्स के बारे में भी कोई जानकारी लेनी हो तभी आप कमेंट कर सकते हैं। और इस कोर्स के बारे में एक वीडियो मेरी पहले भी निकल चुकी है, आप वहां से उसको देखकर पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। सो आई होप आपको यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि आपको आगे आने वाले अपडेट्स आपको तुरंत की तुरंत मिल सकें। Thank you, thank you for watching video.